आप सभी को मेरा नमस्कार, मैं हूं ऋषभ प्रसाद, Aapki Manzil के सफ़र में आप सबका फिर से स्वागत करता हूं। तो हमने Mineral And Energy Resources का पार्ट वन कंप्लीट किया, जिसमें हमने जितने भी मेटेलिक मिनरल्स थे उनके बारे में हमने डीप में जानकारियाँ ली। तो हम देखेंगे नॉन मेटेलिक मिनरल्स के बारे में अपने इस पार्ट टू में। तो हमारे साथ बने रहें और देखते रहें Aapki Manzil. तो सबसे पहले हम माइका के बारे में डिस्कशन करते हैं कि माइका जो होता है कहाँ यूज़ होता है और कहाँ मिलते हैं। तो ये क्या होता है, इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में डायरेक्ट आपसे पूछ लिया जाता है कि कहाँ यूज़ होता है। तो इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री और फर्नेस में इसका यूज़ किया जाता है। फर्नेस यानी कि ऐसा चीज़ जहाँ पे मेटल को स्मेल्ट किया जाता हो, पिघलाया जाता हो, उसे ही फर्नेस बोलते हैं। तो उन जो इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री और फर्नेस, इन दो जगहों में हम माइका का यूज़ करते हैं। साथ साथ नेल्लोर ऑफ आंध्र प्रदेश, ये नेल्लोर जो जगह है आंध्र प्रदेश का, जहाँ सबसे ज़्यादा आपको माइका प्राप्त होती है, ठीक है, इसे अच्छे से याद रखिएगा। ये वन मार्क्स के लिए क्वेश्चन आता है कि कहाँ पे माइका सबसे ज़्यादा मिलती है, ठीक है, तो नेल्लोर। साथ ही साथ हजारीबाग आप देख सकते हैं बिहार का, जहाँ थोड़ा बहुत मात्रा में माइका मिल जाते हैं, और साथ ही साथ जयपुर भीलवाड़ा ऑफ राजस्थान, यहाँ पर भी माइका मिलते हैं, ठीक है। उसका देखते हैं energy resources के बारे में देखेंगे। NCERT के बुक में इन चारों के बारे में दिया हुआ है, coal, petroleum, natural gas and nuclear minerals. तो इन चारों के बारे में हम डीप में अच्छे से आगे डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले हम कोल के बारे में देखते हैं। आपके NCERT की बुक में तीन टाइप का कोल दिया हुआ है, एक है एंथ्रासाइट, दूसरा बिटुमिनस, तीसरा लिग्नाइट, ठीक है, और चौथा एक दे दिया है टर्शियरी कोल, उसके बारे में मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। तो एंथ्रासाइट, बिटुमिनस और लिग्नाइट में यही अंतर होता है कि इन तीनों में कार्बन जो कंटेंट होता है, ड्राई कार्बन, जिसमें जितना ज़्यादा होगा वो उतना ही अच्छा जलेगा। तो उसी हिसाब से इनको तीन कैटेगरीज में डा-, डाला गया है। तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, एंथ्रासाइट के बारे में देखते हैं। एंथ्रासाइट जो होता है, लगभग इसमें जो कार्बन की मात्रा होती है वो छियासी से बानवे परसेंट इसमें कार्बन होता है। बिटुमिनस में कितना होता है, सत्तर से लेकर छिहत्तर तक। और आपका जो लिग्नाइट आ गया, इसमें कितना आ जाता है, पैंसठ से लेकर सत्तर परसेंट तक आपको कार्बन की क-, मात्रा देखने को मिल जाती है। कहाँ कहाँ मिलता है आप ये देख लीजिए। एंथ्रासाइट जो आपको हिमालय रीजन में मिल जाता है, बिटुमिनस आपको गोदावरी फील्ड में मिल जाता है, साथ ही साथ गोदावरी वैली, सोन वैली, झरिया, रानीगंज, ये सब महानदी आपको जगहों में मिल जाती है। साथ साथ लिग्नाइट जो है ये तमिलनाडु में आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। और टर्शियरी कोल जो होता है, इसे एक चीज़ को इसको ध्यान से याद रखिएगा, ये आपके NCERT में दिया हुआ नहीं, लेकिन इसको ब्राउन कोल के नाम से भी जाना जाता है, टर्शियरी कोल को, ठीक है। ये आपका कहाँ मिलता है, जितने भी सेवन सीटर है, सिस्टर है, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड, इन जितने भी हिमालय, हिमालय रीजन है उनमें देखने को मिल जाते हैं। साथ साथ जम्मू और कश्मीर में देखने को मिलते हैं। इसमें जो टर्शियरी कोल जो होता है, इसमें जो कार्बन का मात्रा होता है ये बहुत कम होता है, लगभग चालीस से साठ परसेंट। तो ये सबसे लो क्वालिटी ऑफ कोल आप कह सकते हैं टर्शियरी कोल होता है, ठीक है। आप समझ गए अच्छे से, चलिए आगे बढ़ते हैं।
देख लिया हमने जो ये झारखंड, और आपसे वन मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन सा स्टेट ऐसा है जिसमें सबसे ज्यादा आपको कोल मिल जाते हैं, तो वो है आपका झारखंड। ये देख लीजिए झारखंड, जहाँ पे बोकारो और झरिया, ये दो जगहों में सबसे ज्यादा कोल होते हैं। ये दो जगह में देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ कोल माइंस, तो बोकारो और झरिया कोल के लिए बहुत फेमस है, इसको अच्छे से याद रखिएगा। उसके बाद हम देख लेते हैं पेट्रोलियम को। पेट्रोलियम का सबसे पहला ये क्वेश्चन बनता है कि किस मिनरल्स को लिक्विड गोल्ड के नाम से जाना जाता है या ब्लैक गोल्ड के नाम से जाना जाता है। तो पेट्रोलियम को ही लिक्विड गोल्ड या ब्लैक गोल्ड के नाम से जाना जाता है। इसका यूज क्या क्या कहाँ किया जाता है? एनर्जी रिसोर्सेज जनरेट करने में, पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में किया जाता है, फर्टिलाइजर बनाने के लिए पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट का यूज किया जाता है, सिंथेटिक रबर में इसका यूज होता है, वैक्स में, लुब्रिकेंट, सोप, कॉस्मेटिक जितना भी हम यूज करते हैं, क्रीम व्रीम, इन सारे चीज़ों में, वैसलीन, इन सारे चीज़ों में हम क्या करते हैं, पेट्रोकेमिकल का ही यूज करते हैं जो पेट्रोलियम से निकलता है। सबसे ज़्यादा ये कहाँ होता है? ये आपका होता है डिगबोई, और ये हमारा सबसे जो ओल्डेस्ट भी है ऑयल फील्ड, ठीक है, डिगबोई, इसको अच्छे से याद रखिएगा। लगभग ये 1866 में इसका स्टार्ट किया गया था या सेटअप किया गया था इसका डिगबोई यहाँ पे, ठीक है, अपर आसाम में आता है। साथ ही साथ अंकलेश्वर गुजरात में आ जाता है। अंकलेश्वर कहाँ है देख लेते हैं, देखिए आपका अंकलेश्वर यहाँ आ जाता है गुजरात में। उसका जाके मुंबई हाइक आता है, मुंबई हाइक आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे, जब मुंबई हाइक रह गया, और कृष्णा गोदावरी बेसिन, इन चारों जगहों में आपको सबसे ज्यादा पेट्रोल मिल जाता है। और सबसे पुराना पूछ लिया तो डायरेक्ट डिगबोई का नाम लिख दीजिएगा असम में जो है। ऑयल रिफाइनरीज, टू टाइप के ऑयल रिफाइनरी होते हैं, एक होते हैं फील्ड बेस और दूसरे होते हैं मार्केट बेस। दोनों में अंतर यही है, जो फील्ड बेस है वो क्या होता है कि जहां पे पेट्रोल को निकाला गया उसी जगह में उसको साफ करके अलग अलग जगह ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है। और मार्केट बेस होता है कि कहीं आ, पेट्रोल कहीं और से निकाला गया लेकिन उसको प्रोसेसिंग, उसका उसको सफाई, उसमें से बाकी पेट्रोकेमिकल को अलग किया जाएगा। वो किस जगह पे किया जाएगा, जहाँ पे मार्केट सामने है, ठीक है, वहाँ पे साफ उसका किया जाएगा, उसको अलग अलग किया जाएगा और डायरेक्ट मार्केट में सेल कर दिया जाएगा। तो इंडिया में टोटल कितने ऑयल रिफाइनरीज है इसको अच्छे से याद रखिएगा, 18 ऑयल रिफाइनरीज है। At present 18 oil refineries India में है। उसके बाद हम देख लेते हैं नेचुरल गैस के बारे में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत डीप में आपके बुक में दिया हुआ नहीं है। The gas authority of India limited was setup, ये कब सेटअप हुआ था? 1984 में। ये एक पब्लिक सेक्टर है, मतलब मतलब कि गवर्नमेंट के द्वारा ये अंडरटेकन होता है, ठीक है, गवर्नमेंट इसको चलाती है। इसमें क्या किया जाता है, to transport and market natural gases, जिसका ट्रांसपोर्ट और मार्केट करने का काम किसका है, गवर्नमेंट का है। कहाँ सबसे ज्यादा नेचुरल गैस मिलता है? ये आपका Gujarat, then Rajasthan, then Krishna Godavari basin, इन जगहों में आपको नेचुरल गैस देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद हम न्यूक्लियर एनर्जी रिसोर्सेज के बारे में देखते हैं। यूरेनियम एंड थोरियम दो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूक्लियर एनर्जी रिसोर्सेज है जिसका उपयोग इंडिया में किया जाता है, जिसका उपयोग साथ ही साथ एनर्जी जनरेशन में भी किया जाता है। सिर्फ न्यूक्लियर बॉम्ब के लिए नहीं बनाए जाते हैं बल्कि एनर्जी जनरेशन में। और एट प्रेजेंट यूरेनियम और थोरियम का यूज एनर्जी जनरेशन के लिए सबसे ज़्यादा ये यूज हो रहा है। यूरेनियम कहाँ मिल जाते हैं आपको? ये एक तरीके का पत्थर होते हैं, रॉक्स, उन पे मिलते हैं। ये है दरवार रॉक में, ये धरवाड़ भी बोल सकते हैं। इन सारे रॉक में आपको ये यूरेनियम मिलते हैं। Found in Singhbhum copper belt, तो क्या मिलता है? सिंहभूम कॉपर बेल्ट में ये मिलता है, ठीक है। और साथ ही साथ सिंहभूम के साथ छोड़ के और कहाँ कहाँ मिलता है देख लेते हैं। उदयपुर राजस्थान का, Alwar, Jhunjhunu district of Rajasthan, Durg district of Chhattisgarh, इन सारे जगहों में आपको ये यूरेनियम मिलते हैं। नेक्स्ट आते हैं थोरियम की तरफ। थोरियम जो है इंडिया का एकमात्र जगह में मिलता है सबसे ज्यादा, वो है मोनाजाइट सैंड ऑफ केरला। केरला का एक सैंड है मोनाजाइट, जिसमें हम थोरियम हमको मिलते हैं। Atomic energy commission was establish. सबसे पहले एटॉमिक जो एनर्जी को आ, इसका जो देख रेख करता था वो सेटअप हुआ था 1948, आज़ादी के एक बाद, एक ईयर बाद। उसके बाद क्या किया गया, इसमें प्रोग्रेस तब आया जब इसका नाम को चेंज कर दिया गया और इसमें थोड़ा कुछ कुछ चीज़ को सेटअप किया गया, जैसे atomic energy institute at Trombay, ये जब 1954 में इसका सेटअप किया गया तब से ये इसमें डेवलपमेंट और प्रोग्रेस हमको देखने को मिले। इसका रीनेम कर दिया गया 67 में, 1967 में, और क्या नाम रख दिया गया, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। इसका ही एटॉमिक एनर्जी जो सेंटर था इसका नाम चेंज करके ये भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर किया गया। अब ये ट्रॉम्बे है कहाँ? ये आपका जो ईस्टर्न मुंबई है, ईस्टर्न मुंबई के साइड में ये ट्रॉम्बे आपका है, ठीक है। तो ईस्टर्न मुंबई पार्ट को हम क्या बोलते हैं, ट्रॉम्बे बोलते हैं, याद रखिएगा। उसका नाम अभी जो है भाभा एटॉमिक रिसर्च, आए दिन आपको न्यूज में इसका नाम सुनने को मिलता होगा, ठीक है। अब हम देख लेते हैं non conventional resources. Non conventional resources वो रिसोर्सेज होते हैं जो कभी खत्म नहीं हो, जिसे हम रिन्यूएबल रिसोर्सेज भी कह सकते हैं। इनका एडवांटेज ये है कि ये नो पोल्यूशन, ये कोई पोल्यूशन नहीं फैलाते हैं, एब्यूंडेंट प्रचुर मात्रा में ये भरपूर भी है, चीपेस्ट भी है, इतना नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा इसमें पैसा खर्च करने की जरूरत पड़ रही है, और साथ ही साथ इटर्नल, ये थ्रू आउट द, जब तक ये सिविलाइजेशन है, जब तक अर्थ है, तब तक ये आपको मिलता रहेगा। जैसे सूरज की रोशनी को ही आप ले लीजिए, एक तरीके का नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेस है, और जब तक ये अर्थ है तब तक ये आपको प्रोवाइड करता रहेगा। सोलर एनर्जी के हम कुछ एडवांटेज को देखते हैं। क्या एडवांटेज है? ये एब्यूंडेंट है, प्रचुर मात्रा में भरपूर है। कहीं भी आप जाइए, इंडिया के कोई भी हिस्से में जाइए, आपको ये सोलर एनर्जी मिल ही जाएगा। सिर्फ इंडिया नहीं बल्कि आप अर्थ का कोई भी हिस्सा में जाइए तो आपको मिल जाएगा, लेकिन कहीं कम है कहीं ज़्यादा है, उस बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो मैं ये जैसे पॉइंट बाय आपको दिखाते चला जा रहा हूँ, आप उसे समझते रहिए और लिखते भी रहिए, जैसे कि आपको एग्जाम के लिए फिर से कुछ नोट्स बनाने की जरूरत ना पड़े। डायरेक्ट आप यहाँ से एक बार पढ़ लीजिएगा और आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स कैरी कर लीजिएगा। मैंने एकदम Point Wise और कॉम्पैक्ट में कराया है, जैसे कि आपको बड़े बड़े सेंटेंसों को याद करना ना पड़े। आप एब्यूंडेंट को देख के आप लिख सकते हैं, अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं, हर एक पॉइंट को आप देख के एक्सप्लेन कर सकते हैं और पूरे मार्क्स को आप कैरी कर सकते हैं, ठीक है। ह्यूज पोटेंशियल, इसका जो पावर होता है ये बहुत पावरफुल होता है सोलर एनर्जी। फोटोवोल्टिक सेल में इसका यूज किया जाता है, जिसे इलेक्ट्रिक में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। सोलर एनर्जी को हम फोटोवोल्टिक सेल के थ्रू इसे क्या करते हैं, हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर लेते हैं। कॉस्ट कम्पिटिटिव का मतलब होता है कि ऐसे चीज जिसका बहुत ज़्यादा कॉस्टली ना हो और कम पैसे में आपको अच्छा प्रोवाइड कर रहा हो, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं सिस्ट कॉम्पिटेटिव। उसका बाद एनवायरमेंटल फ्रेंडली है, ये एनवायरमेंट को हार्म नहीं करता, कोई पोल्यूशन इससे नहीं होता है, ठीक है। तो इस वजह से ये एनवायरमेंटल फ्रेंडली है। Ten percent more efficient than coal, कोई भी कोल जो जलता है सबसे अच्छा, आप एंथ्रासाइट कोल को ही ले लीजिए, लेकिन उससे दस गुना ये पावरफुल और मजबूत है। मोर एप्लीकेशंस हीटर, इसको क्या क्या में यूज किया जाता है, हीटर में यूज किया जाता है, क्रॉप ड्रायर, कुकर में इसका यूज किया जाता है, सोलर एनर्जी का। साथ ही साथ वेस्टर्न पार्ट जो है इंडिया में, इसमें सबसे ज़्यादा इसका पोटेंशियल हमको देखने को मिलता है। ये इंडिया हो गया, इसका जो वेस्टर्न पार्ट है इस जगह में हमें सबसे ज़्यादा है जो ये विंड सॉरी ये जो सोलर है यहाँ पे बहुत पावरफुल है as compare to eastern side से, ठीक है। इसको अच्छे से याद रखिएगा। अब हम विंड एनर्जी के बारे में देखते हैं। सेम जैसे हमने सोलर एनर्जी को देखा, ये भी बिल्कुल पोल्यूशन फ्री है, इससे कोई पोल्यूशन नहीं होता। जैसे आप कोल से अगर इलेक्ट्रिसिटी आप जनरेट करते हैं तो उससे आपको पोल्यूशन देखने को मिलेगा, लेकिन इससे कोई पोल्यूशन नहीं होता है। इनएग्जॉस्टेबल, यानी कि ये खत्म कभी नहीं होगा, जब तक ये अर्थ है तब तक ये चलता रहेगा। तो सिंपली मशीनरी, इसमें ऐसा नहीं कि आपको कुछ बहुत हाई फाई टेक्नोलॉजी का यूज़ करना पड़ रहा है, जस्ट सिंपल आप एक जस्ट सिंपल आप एक विंड मिल लगा दिए और इससे कनेक्ट कर दिए, जो क्या करेगा विंड पावर को इलेक्ट्रिकल पावर में कन्वर्ट कर देगा। Wind rotor turbine to produce electricity, इसमें क्या करता है विंड रोटेट करता है जो मैंने कहा, और क्या करते हैं प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। परमानेंट विंड सिस्टम जो होते हैं ये बहुत हेल्पफुल होते हैं। हमको पता है कि किस साइड में किस समय इंडिया के हवा आएगा, उस जगह में अगर हम इस चीज़ को सेटअप करते हैं तो वहां से हम अच्छे इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर सकते हैं। इंडिया के पास कितना है, 215 विंड ड्राइवन टर्बाइंस है, जो कितना करते हैं 45 मेगावाट पोटेंशियल जो अपने पास रखते हैं। लेकिन क्या है, दे आर, इसमें हम क्या कर सकते हैं, इंडिया में जितना हम कितना करें 45 मेगावाट कर रहे हैं, लेकिन हम 5000 मेगावाट प्रोड्यूस कर सकते हैं। इंडिया में ऐसा जगह है, 12 ऐसा सुटेबल जगह है जहाँ पे अगर हम 250 विंड मिल से ज़्यादा विंड मिल लगाते हैं, लगभग टू थ्री फोर थाउजेंड ऐसा अगर लगा देते हैं तो उससे क्या होगा, हम लगभग 5000 मेगावाट का एनर्जी को हम प्रोड्यूस कर पाएंगे। कच्छ जो है गुजरात का, ये इलाका जो है सबसे सुटेबल प्लेस है एनर्जी जनरेट करने के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं कच्छ वाला इलाका जो है ये सबसे सुटेबल प्लेस है एनर्जी जनरेट करने के लिए। उसके बाद हम टाइडल वेव एनर्जी देख सकते हैं। ये इंडिया जो हम तीनों तरफ से क्या है पानी से घिरे हुए हैं, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा एडवांटेज है कि हम अपना टाइडल वेव का भी अच्छे से यूज करें और जिससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करें। तो energy produced with the help of a tides and waves of sea, west coast is more suitable. तो इसमें भी सेम बात कहा दिया गया है कि वेस्ट साइड जो है इंडिया का, ये साइड जो है बहुत ज़्यादा सुटेबल है टाइडल वेव एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं जियोथर्मल एनर्जी। अब जियोथर्मल एनर्जी का मतलब क्या होता है, hot water is use to rotate turbine. जो गर्म पानी है उसका उपयोग हम करते हैं टरबाइन को घुमाने के लिए। लेकिन ये गर्म पानी आएगा कहाँ से, क्या इसे हम गर्म करेंगे? जी नहीं, ये जो ग्राउंड, जो हमारा अर्थ के अंदर जो मैग्मा है वो क्या करता है, एक गीजर के रूप में काम करता है और पानियों को गर्म करता है। उससे जो वेपर निकलता है उससे हम अपने टरबाइन को घुमा के इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। Hot spring and geysers are use to generate electricity. समझ में आया आपको? Ground water is heated एंड गस्ट आउट मतलब होता है कि ग्राउंड वाटर गर्म होता है और कहीं एक छोटे होल से वो बाहर की तरफ जोर से निकलता है, उस जगह में हम अपना अगर टरबाइन को सेट कर देते हैं तो वो घूमेगा और उससे इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट वो करेगा, ठीक है। अब हम बायो एनर्जी के बारे में देखते हैं। Energy generated from the agriculture, animal waste, urban waste, it can be converted it into the electrical energy. तो जितना भी आपका कितना है एग्रीकल्चर का वेस्ट है या एनिमल का वेस्ट है या अर्बन का वेस्ट है, इन सारी चीज़ों का भी उपयोग करके हम क्या कर सकते हैं, एनर्जी को प्रोड्यूस कर सकते हैं। ये हमारे रूरल एरिया में बहुत ज़्यादा होता है, जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी हमारे केबल के थ्रू नहीं पहुँच पाते, जो रिमोट एरियाज में होते हैं वहाँ हम बायो एनर्जी का बहुत अच्छा यूज़ करते हैं और जो एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छा है क्योंकि ये सारे वेस्ट को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट कर देता है, जिससे कि ये गांव जो रहता है बहुत क्लीन रहता है। इससे इन्वायरमेंट जो यहाँ पर वही बात लिखा हुआ है कि इन्वायरमेंट भी बहुत क्लीन रहता है, चीप भी है, गाँव के लोगों के लिए बहुत खर्चा का भी ये बात नहीं होता है और, और साथ ही साथ ये क्या है, इजीली अवेलेबल भी है रूरल इलाका में। तो इस वजह से बायो एनर्जी जो है गाँव के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एक एनर्जी जनरेट करने का साधन है। हमें कंजर्वेशन क्यों करना चाहिए मिनरल्स का, ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। यूज नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज को हमको सबसे ज़्यादा करना चाहिए, तो ही हमारा मिनरल्स रिसोर्सेज को हम बचा पाएंगे। नॉन कन्वेंशनल यानी कि सूरज का उपयोग कर सकते हैं हम, साथ ही साथ विंड का, टाइड का, इन सारी चीज़ों को अगर हम उपयोग करते हैं तो जैसे कि हम कोयला, कोल, पेट्रोलियम, इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से बचा सकेंगे। रिसाइकलिंग ऑफ मेटल्स, जितने भी मेटल हो है उनका हम रिसाइकल कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि कोई आयरन खराब हो गया तो उसे फेंक दिया, ऐसा नहीं, बल्कि उसका रिसाइकल हमें करना चाहिए, बार बार यूज़ करना चाहिए। Reuse of energy resources, energy resources का भी हमें क्या करना चाहिए, रीयूज करना चाहिए, जिससे कि हम अपने एनवायरनमेंट को अच्छे रख सके और Mineral रिसोर्सेज को बचा सके। Use alternative resources, alternative resources का हमको यूज़ करना पड़ेगा। जैसे इलेक्ट्रिक के लिए हम अभी तक कोल पे हम निर्भर थे, अभी हमको सोलर पे हम आ चुके हैं, थर्मल का यूज़ करना चाहिए। साथ ही साथ जो हमारा गीजर है, जियो थर्मल एनर्जी का हम यूज़ कर सकते हैं, जो नेचुरली तरीके से मिलता है हमें। तो इन सारी चीज़ों का करके हम उपयोग क्या कर सकते हैं, मिनरल्स को बचा सकते हैं। तो यूज़ स्क्रैप मेटल, ऐसे मेटल्स जो बच जा रहे हैं या जिनका यूज़ किया जा सकता है, उन चीज़ों को हम फिर से रीयूज़ करें, जैसे कि जो हमारे मिनरल्स है उस पर ज़्यादा बर्डन ना बने। Export of strategic minerals to be reduced, जो हम कर रहे हैं गोल्ड और सिल्वर, इन सारी चीज़ों को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इन सारी चीज़ों पे हमें बहुत रोक लगाना पड़ेगा। अपने कंट्रीज़ के रिसोर्सेज को हमको एक्सपोर्ट करना कम करना पड़ेगा, तो ही जाके हम अपने कंट्रीज़ के लिए, अपने देश के लोगों के लिए इन सारे मिनरल्स को बचा के अच्छे से रख सकते हैं लंबे समय तक, जैसे कि हमारे आने वाले पीढ़ी भी इन सारी चीज़ों का लाभ उठा सके। तो ये चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जैसे कि मैं इन सारे वीडियोस को आप तक पहुंचा सकूं। तब तक के लिए आप मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और मेहनत करते रहिए। मंजिल आपको ज़रूर मिलेगी। जय हिंद, जय भारत।